नमस्कार, फिर paisa bolta hai में आपका स्वागत है। आज मार्केट में बहुत अच्छी खबर है। मार्केट 350 पॉइंट के ऊपर चल रही है। सेंसेक्स लगभग हज़ार पॉइंट ऊपर चल रही है। बैंक निफ्टी तो 600 पॉइंट के ऊपर चल रही है। सोने के दाम में भी इजाफा हुई है, छः हज़ार दो सौ पचास रुपया में ट्रेड हो रही है। अगर आप जीएसटी को मिलते मिलाते हो छः हज़ार पाँच सौ तक पहुंच चुकी है। सब जगह खुशी ही खुशी है इन्वेस्टर्स को, जिन्होंने ऑलरेडी निवेश कर ली उनके लिए बहुत खुशी की माहौल है, क्योंकि सारे मार्केट्स ऊपर हैं। जापानीज मार्केट्स भी ऊपर हैं, अमेरिकन मार्केट्स भी ऊपर चल रहे हैं। इन सब में खुशी की माहौल देखने को मिल रहा है। आज क्यों मार्केट ऊपर गया? मार्केट ऊपर गया इसीलिए क्योंकि गोल्डमैन सैक्स ने परसों एक रिपोर्ट में लिख लिया कि रिलायंस का स्टॉक हाईली अंडर वैल्यूड है। रिलायंस का स्टॉक 54% ऊपर जा सकता है और जो दो हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपया में आज है, चार सौ चार हज़ार पाँच सौ रुपया तक पहुंच सकती है अगले तीन साल में। इसके कारण में रिलायंस में की स्टॉक में बड़ा इजाफा हुआ। इसके कारण मार्केट बहुत ऊपर चल रही है पिछले दो दिन की। सो प्राइमरी न्यूज़ है कि रिलायंस को गोल्डमैन सैक्स ने अपग्रेड कर ली और इस अपग्रेड के कारण मार्केट में खुशी की माहौल है और सारे स्टॉक्स ऊपर चल रहे हैं। स्पेशली रिलायंस बहुत तेज़ी से ऊपर चल रही है। फार्मा में आज तीन न्यूज़ है। पहले न्यूज़ ये है कि सनोफी से कल एक ब्लड प्रेशर टैबलेट के लिए अनाउंसमेंट हुआ था डॉक्टर रेड्डी का, लेकिन आज डॉक्टर रेड्डी ने सनोफी के साथ दूसरा अनाउंसमेंट की है। सनोफी की पीडियाट्रिक और अडल्ट वैक्सीन ब्रांड्स दोनों को मिला के 426 करोड़ की सेल्स है, लगभग 51 मिलियन डॉलर्स की सेल्स। उन्होंने सारे सेल्स को डॉक्टर रेड्डी में ट्रांसफ़र कर ली है। अब सिर्फ सनोफी ब्रांड या सनोफी सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग, सोर्सिंग एंड इंपोर्ट करेगा, प्रोडक्ट को डिलीवर कर देगा डॉक्टर रेड्डी को। डॉक्टर रेड्डी इस प्रोडक्ट को लेकर कोने कोने, देश की कोने कोने तक बेचेंगे। डॉक्टर रमना जो डॉक्टर रेड्डी की ब्रांडेड प्रोडक्ट्स की हेड हैं, उन्होंने ये सूचना दी है कि सनोफी की प्रोडक्ट्स बहुत अच्छी हैं, इसमें 1.5 बिलियन पेशेंट्स तक रीच कर सकते हैं और इसके कारण मुनाफा हो सकती है। अभी भी डॉक्टर रेड्डी छः हज़ार एक सौ पचास रुपया के आसपास ट्रेड हो रहा है। आप डॉक्टर रेड्डी को कंसिडर कर सकते हो। डॉक्टर रेड्डी उतना एक्सपेंसिव नहीं है। दूसरा स्टॉक है जाइडस वेलनेस। जाइडस वेलनेस में तो Zydus life sciences Zydus life sciences की गुजरात की जो फैक्ट्री है उसमें से अनेक ऑब्जर्वेशंस आए हैं। चिंताजनक तो चार ऐसे नोटिफिकेशंस हैं जिसमें जाइडस लाइफ साइंसेस को पर एक्यूसेशन लगा दी है, लेकिन कंपनी ने बोला है कि डेटा इंटीग्रिटी की कोई चांस नहीं है, नोटिस उस कारण नहीं मिला है, तो वो यूएसएफडीए के साथ काम करेंगे वेरी क्लोजली एंड ये ये डील कर कर ये सब एफडीए की कंसर्न्स जो है उनकी उनको हटा देंगे। तो यही है फूड रेगुलेटर से जाइडस लाइफ साइंसेस की इंटरफेस के कारण ये प्रॉब्लम सुलझ जाएगी, वही उनका टेक है। सो हमको देखता रहना है इस स्पेस को। अगली न्यूज़ ये है कि कल्याण ज्वेलर्स का शानदार परफॉर्मेंस जारी है। आज भी कल्याण ज्वेलर्स की दाम में बढ़ोतरी हुई है। पिछले दस परसेंट दस महीनों में लगभग 300 परसेंट की इजाफा हुआ है। इन सब का कारण ये है कि इस कंपनी में नेचुरल हेज है, क्योंकि वो भारत के बाहर भी सोने बेचते हैं और सोने के दाम ऊपर होने समय से सोने के सोने को टर्न अराउंड का टाइम लगता है और इस टाइम में को फ़ायदा उठा के जो स्टॉक डीलर के पास पड़ा है उसमें तो इजाफा होती जाती रही है और उसमें तो वो कोई प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो कल्याण ज्वेलर्स का सेल्स भी इंक्रीज हुआ का इन टर्म्स ऑफ टर्नओवर, लेकिन ग्रामेज में कम हो सकती है। सो इन सब के कारण कल्याण ज्वेलर्स अभी 52 हाई भी क्रॉस कर कर अपने लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ रही है। जो जाइडस लाइफ साइंसेस के बारे में तो मैंने बता दी, कल्याण ज्वेलर्स के बारे में भी बोल दिया। अभी आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का ने अनाउंस किया है कि उनके बहत्तर परसेंट शेयर होल्डर्स ने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के साथ जो मर्जर हो रही है उसकी ओके कर दी है। एक दो दिन में ये मर्जर कंप्लीट हो जाएगा, वैसा लोकल सब्सिडरी बोल रही है, लेकिन कोई सच नहीं है जब तक ये न्यूज़ पक्का बाहर निकलती है। वागमत पिनकस की एक अफिलिएट कंपनी जिसमें वो आईडीएफसी बैंक की स्टेक स्टेक को रखे गए हैं, उन्होंने सेवेंटी फाइव रुपीज़ में एग्जिट मार दी और आईडीएफसी बैंक के जो सब सारे स्टॉक उनके थे उनको बेच ली है। फर्स्ट कैपिटल नाम का एक कंपनी शुरुआत करने के लिए वैद्यनाथन को मदद करने के लिए ये कंपनी ने इन्वेस्टमेंट की थी। वो इन्वेस्टमेंट प्रॉफिटेबली अभी एग्जिट हो गया है, तो प्रॉफिटली भी एग्जिट हो गया है। पिचहत्तर रुपया में बेचे, ये मार्केट की पाँच परसेंट डिस्काउंट थी। मार्च मार्केट मॉर्निंग में आईडीएफसी बैंक में साढ़े तीन परसेंट की ड्रॉप हुई थी। उसके बाद मेकअप जब ये सेल कंप्लीट हो गया मा मार्कअप होकर वापस मार्केट ऊपर चली गई है आईडीएफसी फर्स्ट का। सो आईडीएफसी फर्स्ट का न्यूज़ है कि उनके सबसे पहले इन्वेस्टर अभी कम्प्लीटली एग्जिट कर चुके हैं। टाटा मोटर्स ने अनाउंस किया है कि उन्होंने हिंदुस्तान पेट्रोलियम के साथ टाई अप की है। उन्हें पाँच सौ पाँच हज़ार पेट्रोल स्टेशन में टाटा की ईवी स्टेशन लगाई जाएगी। सो और ईवी पेनिट्रेशन और स्ट्रांग होती जाएगी, ये भी संकेत मिल रहा है। सो इसके कारण उसका प्रॉफिट्स भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया है। लार्सन एंड ट्यूब्रोस में एक न्यूज़ है। लार्सन ट्यूब्रो ने 750 करोड़ का एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग सैंक्शन कर दी है। ये कंपनी आज प्राइस ऊपर ओपन हुई और ऊपर गई, 52 वीक हाई के पार कर चुकी है, क्योंकि एल एन टी की आज की सबसे कॉन्ट्रैक्ट्स नॉर्थ ईस्ट से मिडिल ईस्ट से मिल रही है, जहां उन करेंसी उनका करेंसी डॉलर से पेग्ड है। सो डॉलर में कमर्शियल बोरोइंग करना उतना ज़्यादा एल एन टी को इम्पैक्ट नहीं करेगी इस बार। आईसीआईसीआई ने, मैं जैसा मैंने बोला, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की शेयर होल्डर्स को फ़ोन कर शेयर होल्डर्स को टेंडर में ऑफर में डालने की सलाह दे दी है। अभी ये सेबी कह रही है कि वो इनसाइडर ट्रेडिंग हो सकती है, उसे वो इन्वेस्टिगेट करना चाहती है। तो एक फॉरवर्ड ट्रेडिंग केस भी आया है। एक ओनर के लिए काम करने वाले विजय नाम का एक आदमी जो रायडिको डिस्टिलर्स एनवी से ट्रांसफ़र हुआ था, उन्होंने अपने माँ के अकाउंट में नाम में अकाउंट खोलकर उसमें ट्रेडिंग की। वो सफ़ायर इंटरफेस से ट्रेडिंग करते थे। उनकी ट्रेडिंग ऑर्डर प्लेस होने के कुछ सेकंड्स पहले, कुछ घंटे पहले वो ट्रेडर्स जो स्टॉक्स वो खरीदना चाहते हैं वो एक पहले ही अपने लिवरेज अकाउंट में खरीदते और जब मार्केट पीक हो रही है उसी टाइम शेयर्स को बेचकर मुनाफा कमाते थे। अभी सेबी ने कह दिया है कि उन आपको सारा पैसा लौटाना चाहिए, लगभग एक करोड़ रुपया वापस करना पड़ेगा। और ये माँ बेटे दोनों इंडस्ट्री में तीन साल के लिए काम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सिक्योरिटीज ट्रेडिंग में वो नॉट अलाउड है। आज के लिए इतना ही। आपने इस पॉडकास्ट को देखा, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। अगर हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाएं, इस वीडियो को अपने दोस्त दोस्तों और रिश्तेदार के पास भेजें और उनको देखने की आग्रह करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।